जैसे कि आप सभी जानते हो, हिमाचल प्रदेश में काफ़ी लंबे समय से अब भर्ती प्रक्रिया नहीं हो रही है। काफ़ी लंबे समय से ये सब चीज़ें रुकी पड़ी है। तो इस चीज़ को लेकर हिमाचल प्रदेश के बहुत से अभ्यर्थी राज्य सचिवालय में अपनी इस मांग को लेकर गए थे। अब इस मांग को लेकर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा क्या क्या आश्वासन उन्हें दिए गए हैं, इस वीडियो में आपको मैं हर एक चीज़ बताने वाला हूं। अब सबसे पहले बात करेंगे जो मेन टॉपिक था कि नई भर्तियां यहां पर अब कब से शुरू होगी। तो बात करें हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये कहा गया है कि 15 अप्रैल के बाद यहाँ पर आपको नई भर्तियों की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होती दिखाई देगी। 15 अप्रैल के बाद आपको ये सब चीज़ें यहाँ पे फिर से शुरू होती दिखाई देगी, ये पहली बात उन्होंने कही। फिर बहुत से अभ्यर्थियों के द्वारा ये भी पूछा गया था कि जो पुरानी भर्तियाँ हैं उनका रिजल्ट कब तक आएगा। तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा यह आश्वासन दिया गया है कि जितना जल्दी हो सके इन रिजल्ट को निकाला जाएगा। जो भी भर्तियां हमीरपुर बोर्ड में फंसी पड़ी है, जिनका बस फाइनल रिजल्ट निकलना बाकी था, तो ये कोशिश की जाएगी काफ़ी जल्द उनका फाइनल रिजल्ट निकाला जाए। जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी यहाँ पर ये कोशिश की जाएगी कि इनका रिजल्ट निकाला जाए। अब सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा जो कि ये था एज रिलैक्सेशन के ऊपर। हिमाचल प्रदेश में लंबे समय से भर्तियां रुकी पड़ी है। अब इससे क्या होता है कि बहुत से ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो ओवर एज हो जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल एसआई के लिए जो अब एज रखी गई है वो बस 25 साल रखी गई है। तो ऐसे बहुत से कैंडिडेट्स होंगे जो आने वाले समय के लिए अब ओवर एज हो जाएंगे, क्योंकि जो भर्तियाँ निकली है वो हो ही नहीं रही, प्रक्रिया शुरू नहीं हो रही। जब तक ये इस भर्ती की प्रक्रिया शुरू नहीं होगी तो आने वाले समय में वो फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। इसके कारण क्या होता है कि 2 से 3 साल एक ही भर्ती को लगते हैं कंप्लीट होने में, जिस कारण बहुत से ऐसे भी अभ्यर्थी होते हैं जो ओवर एज हो जाते हैं। तो इसके ऊपर भी हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा एक आश्वासन दिया गया है कि जो भी ओवर एज हो रहे हैं उन्हें एज रिलैक्सेशन दी जाएगी। तो ये काफ़ी सही बात रही कि एज रिलैक्सेशन दी जानी चाहिए, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में काफ़ी लंबे समय से भर्तियां नहीं हो रही है। अगर कोई भर्ती है तो उसे कंप्लीट होने में लगभग 2 से 3 साल लग रहे हैं। और अगर कोई भर्तियां ऐसी भी है जो काफ़ी लंबे अरसे के बाद आ रही है, फॉर एग्जांपल एसआई ही देख लो, हिमाचल प्रदेश में subinspector की जो भर्ती है वो काफ़ी लंबे अरसे के बाद आई और अब ये भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो रही, जिस कारण आने वाले समय में जो अभ्यर्थी ऐसे भी होंगे जो ओवर एज हो जाएंगे, जिन्हें ज़्यादा मौका नहीं मिल पाएगा इस भर्ती को देने के लिए। तो इसके ऊपर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने ये कहा था कि इसमें अब यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगी जो भी कैंडिडेट्स ओवर एज हो रहे हैं। तो मे बी इन सभी भर्तियों पर ये सब चीज़ें अप्लाई हो, जो भी एज रिलैक्सेशन दी जाएगी वो सब भर्तियों पर दी जानी चाहिए जो भी हिमाचल प्रदेश में होती है। बाकी ये कुछ एक आश्वासन दिए गए थे। बाकी जो भी ऑफिशियली अपडेट रहेंगे कि कब तक हमीरपुर बोर्ड के एग्जाम hppsc के द्वारा करवाए जाएंगे, क्या चेंजेस रहेंगे, इन सब चीज़ों के ऊपर जब भी ऑफिशियली अपडेट आएगा आपको बता दिया जाएगा। तो चैनल के साथ आपने जुड़े रहना है।